नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. अगर आप निफ्टी को इधर देखते हैं तो उन्नीस हज़ार चार सौ, उन्नीस हज़ार जो पाँच सौ के आसपास इधर ट्रेड कर रहा है। अगर आप पिछले एक वीक का इधर चार्ट देखते हो तो निफ्टी है ना एक जो है ना भैया सेशन बाउंड यानी कि एक रेंज बाउंड के अंदर इधर ट्रेड कर रहा है, एक कंसोलिडेट फेज के अंदर इधर आ गया। दोस्तों चाहे निफ्टी इधर जो है नहीं कंसोलिडेट फेज के अंदर ट्रेड करे या ना करे, लेकिन जो हमारे फेवरेट स्टॉक्स है बहुत ही अच्छा इधर परफॉर्म कर रहे हैं। लगभग एक डेढ़ महीना पहले दोस्तों BLS international services limited के जो स्टॉक्स है हमने इधर कवर किया था, उसके बाद है ना हमने अपने पोर्टफोलियो में उसको ऐड किया था। तो उसके बाद बहुत सारे लोगों के है ना इधर कमेंट और मैसेज आने शुरू हो गए कि जो स्टॉक्स के अंदर कोई मूवमेंट नहीं दिखाई दे रही है, ये कंसोलिडेट फेज में चला गया क्या। लेकिन जैसे आज मैं इधर है ना इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूं तो आज मैं इसका चार्ट दिखाऊंगा और आप चौंक जाओगे कि इधर है ना जो इस स्टॉक्स ने कितनी ज्यादा इधर जो है ना अपवर्ड मूवमेंट दी है और किस तरह से एक जो बुलिश पैटर्न है आने वाले समय में जो स्टॉक्स है ना तैयार कर लिया है। और साथ में अभी भी बुलिश पैटर्न के अंदर है ना इधर जो इसका जो चार्ट है एडवांस चार्ट आपको वो ट्रेड होता हुआ दिखाई देगा। साथ में कंपनी का इधर है ना भैया हम जो डाटा वो भी कवर करेंगे और साथ में जो जेफरी की रिपोर्ट जो हमने हमारी जो पिछली वीडियो में कवर किया था उसका भी इधर थोड़ा सा डिफरेंस लेंगे। और साथ में दोस्तों जो इसकी सब्सिडरी कंपनी है उन्हें उसने भी इधर एक कमाल कर दिखाया और एडवांस चार्ट को हम इधर देखेंगे। तो इसके लिए दोस्तों मैं लेकर चलता हूं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और हर एक पॉइंट इधर बारीकी से क्लियर करते हैं। तो चलिए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों हमारे Youtube चैनल यानी हमारी फैमिली के साथ नए नए सब्सक्राइबर जुड़ते रहते हैं तो उनको सबसे पहले हमें BLS international लिमिटेड का जो है ना बिजनेस प्रोफाइल इधर पता होना चाहिए। तो देखिए अगर आप लोग इधर देखते हैं जो कंपनी है ना बिजनेस है काफी ज्यादा डाइवर्सिफाइड है। दो जो टॉप प्लेयर्स है वीजा पासपोर्ट्स है काउंसलर जो सिटीजन सर्विस है उसके अंदर भैया जो टॉप टू के अंदर जो कंपनी है ना अभी रैंक कर रही है, इन कंपनी का बिजनेस है ना काफी ज्यादा अपवर्ड मूवमेंट में दिखाई देगा। 18 साल से ज्यादा का कंपनी का जो ग्लोबल एक्सपीरियंस है, 46 जो client government spread across the globals है, 40 जो 64 जो कंट्रीज है उसके अंदर कंपनी ऑपरेशन कर रही है, इसलिए दोस्तों इसका नाम है BLS international सर्विसेज लिमिटेड। अगर आप एक और देखते हैं कि जो साठ हजार से ज्यादा जो एम्प्लॉय है ऑन रोल एसोसिएट्स हैं, पचास हजार से ज्यादा जो ग्लोबल ऑफिसेज हैं, जो exclusive working for government and diplomatic mission है, और जो अगर आप देखोगे दो सौ बीस मिलियन से ज्यादा जो, जो एप्लीकेशन है ये ऑलरेडी जो अब तक की डेट तक है ना भैया प्रोसेस कर चुकी है। अगर आप इसके जो है सोल्यूशन की बात करें, देखिए visa processing services, citizen and जो फ्रंट एंड सर्विसेज है, कॉन्सुलर सर्विसेज है, ई वीजा है, बायोमेट्रिक एंड आइडेंटिटी जो मैनेजमेंट सर्विसेज है, वैल्यू एडेड सर्विस है और वेरिफिकेशन एंड जो अटेस्टेशन जो सर्विसेज है कंपनी प्रोवाइड करती है। यानी कंपनी अगर आप बात करते हैं दोस्तों जैसे कि जो सर्विसेज आती है ट्रैवल से रिलेटेड, हम एक देश से दूसरे देश के अंदर जब ट्रैवल करते हैं तो भैया इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट पड़ती है, तो उनके अंदर मेनली कंपनी काम। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो जो BLS international सर्विसेज लिमिटेड है इधर दो सौ पचास या दो सौ इक्यावन रुपए के आसपास इधर ट्रेड करा, स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है, प्राइस अबोदा जो short and medium long term से आपको इधर दिखाई दे जाएगा। अगर आप देखोगे बावन वीक से स्ट्रोक ने जो स्ट्रॉन्ग है ना इधर हाईएस्ट रिकवरी दी है। साथ में हम सबसे पहले इधर है ना एक बार जेफरी की रिपोर्ट के ऊपर नजर मार लेते हैं। देख ले अगर हम इसका डाटा देखते हैं नेट रेवेन्यू का, यदि हम कंपनी का फाइनेंशियल जो रिजल्ट इधर देखते हैं तो देखिए जो रेड नेट रेवेन्यू है फाइनेंशियल ईयर इक्कीस में था चार हजार सात सौ इधर मिलियन का, फाइनेंशियल ईयर 2022 में ये हो गया आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे मिलियन का और फाइनेंशियल ईयर 2023 में ये हो गया पंद्रह हज़ार एक सौ बासठ मिलियन का। तो देखिए कितना ज़्यादा इधर जंप किया है। अगर आप ग्रोस प्रॉफिट मार्जिन देखते हैं तो देखिए जो 32 परसेंट फाइनेंशियल ईयर 2022 में, फाइनेंशियल ईयर 2023 में 32 परसेंट, तो कंपनी ने उसको ना इधर कंटिन्यू मेंटेन किया है। साथ में अगर आप लोग इधर है ना आगे का डाटा देखेंगे तो देखिए जो इबिटा है एक हज़ार उनहत्तर मिलियन से दो हज़ार दो सौ जो ग्यारह मिलियन के ऊपर पहुंच गया, लगभग डबल के करीब है ना इधर इधर जंप किया। साथ में यहाँ पर अगर आप पीबीटी देखते हो तो पीबीटी देखिए इधर है ना फाइनेंशियल ईयर अगर 2022 की बात करता हूं तो 1140 मिलियन का है, जबकि फाइनेंशियल ईयर 2023 में ये हो गया 2231 मिलियन का। तो कंपनी ने इधर भी है ना जो डबल का इधर जंप दिया। साथ में अगर आप दो दोस्तों जो एडजस्टेड जो पीएटी देखते हो यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखते हो तो एक चीज़ आप लोगों को इधर दिखाई देगी। फाइनेंशियली अगर मैं पिछले की बात करूं 2022 की इधर बात करता हूं तो देखिए 1112 मिलियन का था, जबकि ये 2023 के फाइनेंशियल ईयर में हो गया 2043 मिलियन का। इसकी मैं कॉपी आपको डाल दूंगा, आप इधर पढ़ लीजिएगा। साथ में कंपनी का अगर आप लोग देखोगे ना बिजनेस है ना काफ़ी ज़्यादा जो देश हैं कंट्रीज हैं उनके अंदर फैला हुआ है। साथ में अगर आप देखो प्रमोटर के पास 74 परसेंट के हिसाब से इधर शेयर होल्डिंग पैटर्न है, पब्लिक के पास 26 परसेंट है। और साथ में इधर देख लीजिए अगर आप इनकी रेवेन्यू की बात करते हैं तो रेवेन्यू है ना इंडिया में सिर्फ इधर 25 परसेंट रेवेन्यू आता है और इंटरनेशनली 75 परसेंट के करीब इधर रेवेन्यू आता है। तो इधर देख ली कंपनी है ना वर्ल्ड वाइड लेवल के ऊपर इधर फैली हुई है। अगर हम दूसरी अपडेट की बात करते हैं कंपनी की, देखिए जो इसकी दोस्तों एक सब्सिडरी कंपनी है, उस सब्सिडरी कंपनी ने भी इधर कमाल कर दिखाया। कमाल ये कर दिखाया कि जो BLS international सर्विसेज की जो सब्सिडरी कंपनी है BLS ई सर्विसेज लिमिटेड, इसने दोस्तों इधर है ना इनका इंटीग्रेशन हो गया उमंग के साथ। उमंग मतलब कि unified mobile application and new age governance, यानी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ दोस्तों इसका जो है ना इंटीग्रेशन हो गया, जिसका भी डायरेक्टली इंपैक्ट है ना जैसे कि जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है और जो उसके बाद जो पचास पाँच सौ से ज़्यादा जो ई गवर्नेंस जो सर्विसेज है, यहाँ पर जो कंपनी का साथ में डायरेक्टली इंटीग्रेशन हो गया, जिसका जो इंपैक्ट है ना स्टॉक्स के ऊपर आने वाले समय में आपको इधर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि इधर पूरी अपडेट अगर आप लोग देखते हैं, देखिए BLS ई सर्विसेज लिमिटेड जो integrate Umang services for easy and convenient government services जो है डिलीवरी, इसमें है ना जो कंपनी है ना जो ई सर्विसेज लिमिटेड है जो सब्सिडरी है BLS international की, ये दोस्तों है ना इंटीग्रेशन हो गया उमंग के साथ। इधर यहाँ कंपनी जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स है, ऑफरिंग गवर्नमेंट एक्सेस है, साथ में दोस्तों जो ई गवर्नेंस है, नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन है, इसके साथ दोस्तों मिलकर इधर है ना इस जो सर्विसेज के ऊपर काम करेगी और जो अपने बिजनेस को आगे बढ़ाएगी। दोस्तों अगर हम BLS international का एडवांस चार्ट की बात करते हैं तो जहां पर मैंने दोस्तों इस लेवल के ऊपर आप लोगों को बताया था कि हम इसके अंदर एंट्री बना सकते हैं 207 या 210 रुपए के आसपास। फिर देखिए ना जो स्टॉक्स है ना कंसोलिडेट फेज के अंदर आपको आता हुआ दिखाई दे रहा होगा। इधर देखिए इस लेवल के ऊपर मैं बात करूं 220 या 222 रुपए के आसपास एक कंसोलिडेट फेज मुझे आता हुआ दिखाई दिया। इस लेवल के आसपास 210 और 220 के आसपास है ना कुछ दिनों तक दोस्तों इधर ट्रेड किया तो लोगों के कमेंट आने शुरू हो गए थे। लेकिन यहां पर देखिए अगर मैं बात करता हूं दोस्तों 31 जुलाई 2023 की, तो यहां पर एक जो स्ट्रॉन्ग अपवर्ड मूवमेंट है ना स्टॉक्स ने इधर दी थी। देखिए कितना ज्यादा जो वॉल्यूम है ना इधर जो है ना BLS international share के अंदर दिखाई दी। उसके बाद देखिए जो स्टॉक्स है ना डायरेक्टली अगर हम बात करते हैं 213 से सीधा 250 रुपए के ऊपर इधर ट्रेड करा।
अब यहां से भी अगर हम इसके ऊपर वीडियो बना रहे हैं तो कुछ लोग बोलेंगे अगर हम यहां से बनाएं कि भाई दो सौ पचास रुपए के आसपास बाई एसआईपी मोड हम इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन यहां पर आपको खुद की टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करनी है किसी भी स्टॉक के अंदर एंट्री बनाने से पहले। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं, देखिए यहां पर भी आपको थोड़ा सा कंसोलिडेट देखने को मिला, लेकिन इस लेवल से जैसे दोस्तों इधर से जंप किया था कंसोलिडेट के बाद, इधर भी मेरे हिसाब से लगता है कि अपवर्ड मूवमेंट इधर दे सकता है। फाइनली आपके भी इसके ऊपर दोस्तों क्या कमेंट है कि जो मैंने एडवांस चार्ट आपको बता रहा हूं, आपको इससे रिलेटेड कोई कमेंट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों ये भी मुझे जरूर बताइएगा। BLS international सर्विसेज के आपके पास कितने स्टॉक्स है ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।